नमस्कार स्वागत है आपका फोकस कारिक्रम में और अपसे कुछी समय पहले प्रधानमंत्री मनमोहन सिंग्ग ने अपने अंदास से थोड़ा अलग हट के विपक्ष को काफी आड़े हातों लिया है संसत लेकिन उसकी चर्चा आप सुनेंगे नियूस नाइट में जो आठ ब बंगलादेश दौरे की और बंगलादेश के मौजूदा हालात राश्पती प्रणम मुगर जी कल रात महां से लोट गया है रस्तिमोन ने पत्रकारों से बात करी बंगलादेश में इंक्लूजिव पलिटिकल प्रोसेस पे बल दिया और साथ ही सामप्रदाइक सदभाव पे डेलिगेशन में शामिल थे जर्नलिस्ट के बतौर तो मैं आप से शुरू करता हूँ राजकिशोर आप महाबे थे तीन दिन बंगलादेश में जबरदस्तिस समय तनाव है काफी हिंसा हो रही है असी लोग मारे जा चुके हैं करीब एक महीने में इस दौर में प्रणब मु पर जाता है और बंगलादेश एक कल्चरल बॉन्ड है उनका उसके साथ में जो बंगलाभास 1971 से उसके बंगलादेश के निर्मार से लेकर अभी तक तक तमाम जो बंगलादेश के साथ निकोशियेशन चलते रहे हैं प्रणों मुखर जी राश्टपती होने से पहले भी उस कि उन्होंने सबको याद दिलाया कि 71 में निर्मार की नीव क्या थी वो था वहां की कल्चरल बॉन्ड जो बंगाली असमिता को जगा कर आए वहां पर और एक नया सेत जो खासतोर से प्रधान मंतरी की आत्रा के समय में जो एक कटुता पैदा हुई थी ममता बनर जी के तीस हमारी क्रूप से हमारी बहुत महाधपूर है उस लिहार से भी अगर आप देखें तो बहुत जादा एक अपने अभिनों और बहुत हिमत का काम था जो प्रणो मुखर जी गए और उससे यादा जिस तरीके से जनता ने उनको रिस्पॉंस किया धाका इन्वस्टी में वहां तोर पर बड़ी बोरिंग स्पीच होती है दिच्छान समारू की एक परमपरा है लेकिन तालिया तकलुफ में जादा बचती है और चारिकता में पर वहां पर वह ऐसा लग रहा था जैसे रैली हो रही हो एक कोई जन नेता लोग प्रियनेता वहां पर उनके बीच में जो उ उनकी हैसियत है उनकी उनकी ससुराल भी वहां पर उनके जमाई भी है वहां पर तो इसका एक फाइदा उठाना चाहिए और थोड़ा सा विवहारिक रवाई आपनाना चाहिए वापसी में आते समय यही कुछ उनकी भावना भी थी राश्पतीजी की जो उनने जनलिस के जो मुख्य विपक्षी पार्टी है तो उनका इस महौल में जाना ही एक राजनेतिक सिगनल था, मैसिज था, एक था कि आवामी लीग सरकार जो है उसका एक एंडॉस्मेंट और दूसरे तरफ यह भी पूरे संसार को कहना कि जो शेख हसीना का सरकार है वो इस इन कंट्रोल एक विदेश के राश्ट्रपती को वो होस्ट कर सकते हैं और काफी फंक्शन धाका में भी थे, बाहर भी थे, वो हेलिकॉप्टर में गए तो एक नॉनमल सी खाबर तो छपी थी कि बम, देशी बम कोई, जो कि बहुत कोई समझ सकते हैं कि बहुत बड़ी चीज नहीं होगी लेकिन किसी ने यह हिम्मत तो करी कि वहाँ पे एक देशी बम ही चाहिए लगाया और दूसरी चीज थी कि उन्होंने दो चीज का फाइदा उठा है, एक तो बंगाली होने का और क्योंकि उस जैसे राजकिशोर जी नहीं कहा कि यह जो बंगलादेश का जो प्रियेशन देट इट वस बेस्ट ऑन यह बंगाली आइडेंटिटी, क्योंकि वो जो धाका का जो सबसे बड़ी जो तालिया आए जब उन्होंने पहले कहा कि मैंने जो किताबे आपने पड़ी है, मैंने पड़ी है, जो गीत आपने सुने है, मैंने सुना है, जिस नदियों के साथ आपका जुडाव रहा है, मेरा रहा है, उस पे सबसे ज़्यादा तालिया, in fact, much more than जब उ Land Boundary Agreement की, और वहां किते हैं, दस हजार बच्चे थे, और जमात ने भी कोशिश की थी उस दिन की वहां बच्चे ना आए, और दस हजार बच्चे और दो हजार फैकल्टी और दूसरे गैस, एक पंडाल में था, तो जबर्दस नजारा देख के लोट के हैं आप लोग, वीन कहीं ना कि बांगलादेश ने 171 बना, उस समय वो इंद्रा गांधी के एक तरह से करीवी थे और उनका एक भूमिका थी, जिसका उनने उनलेक अपने भाशन में किया था, लेकिन बांगलादेश के भीतर की स्थिती, काफी विस्फोटक, 80 से जादा लोग मारे जा चुके है जमात की हरताल, BNP हरताल में शामिल एक महौल और पूरी युवा जिसे वर्क, लिबरल फोसेज, शाबाग स्क्वेर में, जो रीजन का तेहरीर स्क्वेर बनता जा रहा है। में जाता है, यह जाहिर हो गया है कि वो चाहते है कि वो भारत के साथ दोस्त रहें और हमारी में जाता सुद्रिड होए। मेरा है यह एक बहुत इंपोर्टन पैसिज है क्योंकि हर बार जो है, जब भी वहां पर इलेक्शन होते हैं, तो एंटी इंडिया प्रोपगांडा चलता है। कि भारत ने यह क्या है, हेजिमोनिक पावर है, यह है, वो है। अब यह जाहिर होता है कि यह एक पॉलिटिकल प्रोपगांडा है। और जो एंटी इंडियन पॉलिटिकल फोसे हैं, वो चाहते हैं कि इसके जरिये बंगलादेश की आवाम को भारत से दूर रखें। लेकिन बंगलादेश की आवाम ने दिखाया है कि जो फ्रेंडशिप हमारे राश्पती जी ने दिखाई, उनका उन्होंने दुगना तिगना जवाब दिया। तो यह जाहिर होता है कि वो हमारे साथ दोस्ती चाहते हैं, यह एक बहुत पुनियादी बात है। दूसरी बात जो है, एक दूसरे बिलकुल दूरी तरफ हम जाएं, वहाँ पर जो कम्यूनलिजम हो रही है और जो टागेटिड हिंदू की किलिंग हो रही है। वो भी एक ऐसा, ऐसी कोशिश है कि इन टागेटिड किलिंग के थूरू वो भारत के खिलाफ एक ऐसा feeling उत्पन हो जाए कि भारत के साथ कभी दोस्ती ना होए। तो यह political, diametrically opposed political forces जो वहाँ पर एक साथ हैं, हमें यह सोचने वाली बात है कि हमारी कोशिश सिरफ ही होनी चाहिए कि जो pro-democratic, pro-liberal, pro-secular forces हैं, उनको हम सिद्रिट करें, किसी भी ना किसी कोशिश से। और हम इसको इस तरह से दृट कर सकते हैं, कि जो हमने वहाँ पे आश्वासन दिये हैं, तीस्ता पे या land boundary agreement पे, one billion dollar credit line पे, उन सब चीजों को हम जल्दी से जल्दी करें, क्योंकि देरी से भी वो message कहीं ने कहीं lost हो जाता है, मतलब अगर आप बहुत विलंब होता है, तो उ आंटी इंडिया political forces उनकी उनका हाथ उपर हो जाएगा फिर से, अगर हम इनको इंपलिमेंट ना करें अपनी मुलाकात को रद किया, उससे भी एक message उन्होंने देने की कोशिश करी, और वो इस पूरी यात्रा में एक कुछ जायका खराब करने वाला मौका था, यह उन्होंने बहुत बुरा किया, क्योंकि जब खालद जीया जी यहां आई थी दिल्ली, तो हमारी सरकार ने खास तोर पे, उनकी मुलाकात, उनका call on President Pranamukar जी अरेंज किया था, last minute पे, क्योंकि उनकी बड़ी ख्वाइश थी खालद जीया जी की, कि वो हमारे राश्पती जी से मिले, तो उन्होंने, हमारी सरकार ने अरेंज किया, बिल्कुल, और वो बड़ी खुश हुई, लेकिन तब परणा जूरी ये, दिखाना हुआ, तो उनकी राजनितिक, पॉर्शन होगी ये शाहिए। ऐगर अच्छी नहीं है। अगर हमारे जो डिलेशन्शिप है हर एक political party के साथ, हम तो ये चाहते हैं कि जो भी political party सक्ते में आये, उनकी भी relationship इंडिया के साथ ऐसे होनी चाहिए, नॉर्मल, और अगर आप एक point ऐसा बनाएं कि ये मैं नहीं चाहती कि मेरी जो party है, वो good relationship with India के साथ associate हो, तो ये तो फिर एक राजकिशुर्द कल राश्पती लोटे उससे पहले मां की विदेश मंत्री की बिशाइद कली प्रिस कॉन्फरेंस लिए परसुदी पूमनी की उनसे इस सम्मन में सवाल पूछा गया, उनने कहा कि ये ब्रीच तो नहीं है, डिपार्चर है, डिपार्चर फ्रम प्रोटोकॉल उसके बाद हिंदुस्तान के साथ वैसे तालुकात रखने में, जब राश्पती से आप मिलने नहीं गई, तो आप कैसे मतलब इस बात को आगे बढ़ाएंगे, डिपू मोनी जी ने भी यही कहा, खास तोर से उनने कहा, ये लोकतंत्र, लोकतंत्र से पलायान है, और एक पर जाती, किसी भी किस्म की जो राजनीती है, वो इस कल्चर पर हावी नहीं होनी चाहिए, जो कि संस्कृत जोडती है, सियासत तोडती है, ये लगातार वो मैसेज देने की कोसिस करते हैं, इसी बात को दीपू मोनी ने भी आगे बढ़ाया, उनकी विदेश मंतरी ने, उनका यही कहना था, कि ये एक तरीके से बंगाली परंपरा का अपमान है, तो ये एक तरीके से मैसेज देना, इसलिए मैसेज देना जरू था, आप देखें, 1971 के बाद जो युवा पीड़ी, जो 71 के बाद पैदा हुई है, वो 71 के अतीद को भूल नहीं पारी, बलकि उसी इस्ति साइक तानेबाने की जो बात कही है, सद्भाव की बात कही है, कि हिंदों की किलिंग्स पर जो बात हुई है, तो साइथ उसके बाद उन पर ये दबाव बना है, और समिता, एक और दिल्चस बात ये है कि दीपो मुनी ने कहा, बंगलादेश की विदेश मंत्री ने, जैसे बीना जी बता रही हैं थी, शाए हम आगबारों ने लिखा, इंटिलेक्चुल्स, दूसरे पंडितों ने, आनलिस्स ने इस बारे में टिप पनी कियोगी, लेकिन भारत का रिस्पॉंस बहुत ही रिस्ट्रेंड रहा है, क्योंकि बारत इस बात को जादा तूल न देना चा विदाउट जमात वो अगला जो चुनाओ इस साल ही शायद होगा, अक्टोबर के बाद कभी भी हो सकती है, वो जीत नहीं पाएंगे, तो लोग ये भी कह रहे हैं कि जमात का प्रेशर था कि वो न आएं, लोग तो ये भी कह रहे हैं कि जमात के शायद साथ भी शायद नही प्रेशर था कि वो न जाएं, मगर भारत के तरफ से तो सब पार्टियों के साथ एक रिष्टा बना कर रखना चाहिए और यही कोशिश भारत के तरफ था, अब उन्होंने उसको ठोकरा दिया, तो और समिता, लोकल पॉलिटिक्स की, प्रिणा मुकरजी साथ की यात्रों को इस तरह की आप इधर हो दर इंटरैक्क कर पाएं, बट किस तरह की खुश्बू आ रही थी है, किस तरह की फील मिल रही थी, तेकि जो जिस होटेल में हम लोग ठहरे थे, वो शाबाग स्क्वेर से पांच मिनिट कभी रास्ता नहीं है, पैदल, पैदल, गई आप, तीनों दिन हम गये हैं, और यह जो आप जो एक लड़ाई वहां है, जो इस तब बैटल फॉर दो सोल अ बंगलादेश, आर पार की लड़ाई है, इसको हम यहां से बैठके बहुत रोमांटिसाइज तो नहीं कर रहे हैं, मतलों क्या ही सही स्थेती हैं, हम लोगों से मिलें, जो इन जो थे, जो मुक्ती बाहिनी से ट्रेलिंग ली, वो सब एक साथ है, एक्चुली, और वो पीड़ी और यह पीड़ी, दोनों पीड़ी एक साथ काम कर रहे हैं, बच्चों को आगे रखकर, आर्टिस हैं, वहां और स्टूडेंस हैं, एक लड़का जो इसमें हैं, ही इस आई यह एक अजीब शाथ हैं, बिलकुल लोग एक बात चल रही है, वीना जी, तो मौझूदा हालाद पे तो दोनों हमारे पत्रकार बता रहे हैं, जो लोट के आएं ढाका से, लेकिन आप जादा बेहतर समझती हैं क्यों आपकी माह पे पोस्टिंग रह चुकी हैं, आप कई सा अजर में क्या सिती यहां से दिख रही है आपको, क्या एक्वेशन बंदी लग रही है, बांगला देश में, अब तो कुछ महने हैं चुनाव के लिए, तो जो अब शाभाग स्कुरे में हो रहा है, पूरा महिना हो गया है, तीस दिन से लोग शाभाग स्कुरे में हैं, उस movement को अगर politicize किया जाए, तो शैद यह जो issues उसमें है, यह गुम जाएंगे, for example, I think, सबसे बड़ा issue जो वहां पर उन्होंने रेस किया है, एक महीने से रेस करने है, banning religion from politics, I think यह South Asia के लिए इतना महत्वपूरन संदेश है, भारत के लिए, पाकिस्तान के लिए, अफगानिस के लिए, हम पूरे South Asia के लिए, तो इसकी जो discussion है, यह एक unique चीज है, और वहां पर इस बारे में discussion होनी चाहिए, और आज जो है, वहां सरकार भी कह रही है कि हाँ, हम इस बारे में सोचेंगे, कि banning religion from politics, 1972 में इन्होंने किया था, actually 1972 constitution में यह uniquely, Bangladesh के पहले constitution में यह हुआ था, ल social amendments, शेक हसीना ने की है, उसमें उन्होंने secularism का लफ्स तो अपस लिया है, लेकिन banning religion from politics, वह अभी उन्होंने अभी तक नहीं किया है, तो यह issue जो है, यह बहुत ही महतवपूरन issue है, दूसरी बात जो है, religion पे ही, जमात ने यह बात पहलाने की कोशिश की है, कर रहे हैं, करीज को refute कर रहे हैं कि नहीं, और Islamic scholars जो है, वह भी शाहबाग स्क्रेय में जाके यह ही कह रहे हैं कि हम यह मानते हैं कि जो लोग यहां पे हैं, वो पूरे, they are devout people, and actually हमें तो फत्वा जमात के खेला देना चाहिए, और शिबीर के खेला देना चाहिए, तो यह कि एक बड़ी interesting movement है, क्योंकि हमारे पूरे दक्षिन एशिया में, religion has become the bane of politics. रही बात है, और राज किशोर अगर हम वाफिस से प्रणा मुकर जी की यात्रा पे लौते हैं, तो अगर उसको sum up करेंगे आप, 30 seconds में, तो किस तरह से? उन्होंने दोनों देशों की विपक्षी पार्टियों को, जो दोनों मुक्षी विपक्षी दन है, दोनों को संदेश दिया, BNP उनको कहा कि सामप्रदाइक ता विकल्प नहीं है, हिंदुस्तान एक सेकुलर बंगलादेश के पक्ष में है, जहां पर सभी धर्मों का सम्मा वहीं हिंदुस्तान को भी ये खासतों से भारती जंता पार्टी को जोनोंने सीमा समझोते का विरोध किया है, कि यदि उस पे आडिग रहते हैं, उस पे आप अड़ते हैं, तो इससे बंगलादेश के साथ संबंध उनमें लुक्सान होगा, और उन्हें साप साप कहा कि बं समिता कुप्ता, टॉप लाइन, ने, आइ थिंक जो राज किशोर जी ने कहा वो बिलकुल सही है, उनके जो स्टेटमेंट्स वहां, जो स्पीचर स्टेटमेंट्स बहुत ही पुलिटिकल थे, एक सॉट अफ कोड़ेड लाइंविज में, तो विंटेज प्रनभ मुकर्जी देखने को मिले आपको, राज एनक, सेरिमोनियल प्रेंजरेंट्स वहां, उन्होंने ये भी शाबाग का नाम नहीं लिया, मगर उन्होंने कहा कि जो बंगलादेश का जो भविश्या है, उज्वल है, क्योंकि उनके जो यूथ है, वो स्पिरिट ओफ लिबरेशन और इसको पार हर जगे पे की तीस्था और लान बाउंडरी ये एक इन्डिया का कमिट्मेंट है.